हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मेहंद्र कुमार, पुत्र लुकारा, मेगवाल, निवासी मेगलवा, हाल, आलवाड़ा में घायल वस्ता में सायला अस्पताल की तरफ लाया जा रहा है जो कभी भी मर सकता है जिस पर सायला पुलिस तत्काल सरकारी अस्पताल पहुची जहां एक बोलेरो गाड़ी में महंद्र कुमार का सव रखा था पुलिस ने गाड़ी सहीद शव को अपने कबजे में लिया पुलिस ने आलवाड़ा गाउं में उसके परिजनों को सूचना दे कर बुलाया पुलिस ने शव का मेडिकल बोट से पोस्ट मॉटम करवाया तथा एफल सल टीम ने भी शव का बारिकी से मुएना किया पुलिस की प्रथम जाच में अतरिक पुलिस अधिचक जालोर रामकुमार कच्वा के अनुसार गट 27 जुलाई को मेहंदर कुमार पुत्र लूकारा मेगवाल निवासी आलवाड़ा नर्पत सिंग धवेचा की पतनी को लेकर चला गया था जिससे नराज होकर मोंटु सिंग उर्फ मनवेंदर सिंग वगेरह ने गटना के चार पास दिन पुर्व मेहंदर कुमार को जान से मारने की धमकी दी थी जिसके बाद बुधवार को नर्पन सिंग की पतनी को मेहंदर के कहे अस्थान पर खोजबिन की वहाँ नर्पन सिंग की पतनी नहीं मिलने पर उसके साथ मार पिट की रात को पुनह गाड़ी में डाल कर रवाना हुए जो गुरुवार अल सवेरे सायला राजकी अस्पताल के मुख्य द्वार पर पोचे जहां से पुलिस ने गाड़ी सही शव को अपने कबजे में लेकर कारवाई शुरू की परि जनों की और से सभी आरोपियों को गिरफतार नहीं किये जाने तक सवको नहीं उठाने की मांग कर रखी है मेहंदर कुमार की हत्या की खबर छेत भर में आग की तरह फैल गई जिससे लोग राज की अस्पताल परिचर में एककत्रित होने लगे देखते ही देखते सैकडों की संक्या में लोग जमा हो गए आने वाला हर व्यक्ती हत्या योँम उसके कारणों को जानने के लिए उत्सुक बना हुआ था एक दुसरे से कानाख फूसी करते देखे गए वहीं कुछ लोग परिवार के लोगों को ढंड़ज बंदवाते रहे समाज के पंचुवा नेता पुलिस से वास्तिविक नायवा दोशी को दंडित करने की मांग करते रहे महंदर कुमार पुत्र लुकारा मेगवाल की हत्या का मामला दर्ज कर लिया गया जिसकी जाच गहनता से की जा रही है वहीं जाच उप पुलिस अधिचक जालोर अमर सिंग चंपावत को सौप दी गई जिने गहनता से जाच कर दोशीों के विरुद कारवाही करने के निर्देश दिये गए साहला से जागरुख टीवी की रिपूट